आदरणीय भगवान, जैसे तैसे करके अगस्त का महीना तो समाप्त हो गया। सबको उम्मीद थी कि अगस्त में Share Market टूटेगा, लेकिन अगस्त में ही भारतीय Share Market ने सर्वोच्च शिखर नया वाला बनाया है। तो सितंबर महीने में भी जबकि निराशा के बादल मंडरा रहे हैं, America में जिम रॉजर्स हों, भारत में उदय कोटक साहब हों, वो कह रहे हैं कि गिरावट आएगी। तो रीजन पूछा, उनका जवाब सिर्फ ये होता है कि गिरावट कभी तो आएगी, चूंकि गिरावट अभी तक आई नहीं है, यही इन महानुभावों का लॉजिक है कि गिरावट तो आएगी, मतलब गिरावट आएगी। इस डर में मार्केट में जो रैली चल रही है उसका भी लाभ मत उठाइए, डर डर के जीते रहिए। मेरा अपने क्लाइंट्स से निवेदन है इस बैकग्राउंड में कि आपको डरना घबराना नहीं है, स्टॉप लॉस रखिए और यदि स्टॉक्स आपको लंबी अवधि के नज़रिए से पसंद हैं तो आप चाहें तो ऊपरी लेवल पर थोड़ा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, और वो सिर्फ इसलिए करना है ताकि अगर थोड़ी बहुत गिरावट आए तो हमने उसमें अच्छा माल सस्ते दाम पर बहुत ज़्यादा बटोरना है। ध्यान रखिए, निचले दाम पर खरीदने वाले लोग ऑलरेडी बैठे हुए हैं। आप अगस्त महीने के आंकड़े देख लीजिए, विदेशी निवेशकों ने भी खरीदा है, घरेलू निवेशकों ने भी खरीदा है, म्यूचुअल फंड्स की खरीदारी चल रही है, एसआईपी का इनफ्लोज जबरदस्त आ रहा है। दूसरा, जो महंगे स्टॉक्स हैं वो बेचे जा रहे हैं, जहां पर वैल्यू है वहां पर निवेश किया जा रहा है। तो इन्हीं सब कंसेप्ट्स को मद्देनजर रखते हुए मैं आपको रिकमेंडेशन देता हूं। साथ में सितंबर महीने में America में ब्याज दरें कट सकती हैं एवं आगामी छह महीनों में लगातार दो परसेंट तक ब्याज दरें घटाई जा सकती हैं। और ये जो ब्याज दरें गिरेंगी उनके चलते भारतीय Share Market ही नहीं दुनिया भर के शेयर Markets टूटेंगे नहीं, उल्टा चढ़ेंगे। ये हो सकता है कि सिलेक्टिव पॉकेट्स में ही री रेटिंग हो, जैसे आईटी सेक्टर, वहां शेयर्स अभी भी वाजिब दाम पर हैं तो वहां पर खरीदारी भी हो रही है, शेयर चढ़ भी सकते हैं। तो हमें अंधाधुंध खरीदारी नहीं करनी है, जहां पर श्री चार्ट Mahalaksmi ji आदेश दें वहीं पर खरीदारी करनी है। जो भी हम खरीदे, जो भी हम करेंगे, चाहे खरीदें अथवा बेचें, करेंगे किस्तों में ही। डर डर के जीना नहीं है, नेगेटिव कवरेज है, चलती रहेगी। इस नेगेटिव कवरेज के दौरान ही हम लोग प्रॉफिट की फसल काटते रहे हैं, काटते रहेंगे। और हाँ दोस्तों, यदि आपको भी मेरी सेवाएं चाहिए तो एक मौका ज़रूर दीजिए, आपकी सेवा करके मेरा जीवन हो जाएगा सफल। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइएगा श्रीमान।